आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी एक रेसिपी दही लोसुन की कड़ी बीना पकोड़े के हामिस को तयार करेंगे जो हटपड बन भी जाता है बहुत ही इजी रेसिपी है जब कुछ बनाने के मौन ना हो आप इस कड़ी के साथ चावल खा सकते हो इस गर्मी में इस टाइप के कड़ी आपको सरीर में बहुत ठंडक देते हैं और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही सिंपल रेसिपी है तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने एक काप दही लिया है आप जिस काप के ही सबसे दही ले रहे उसी काप के ही सबसे पान लेना कोई भी काप ले सकते हो उसी काप के ही सबसे दही और पानी का मेजरमेंट लेना दही को हम अच्छे से फेट लेंगे फेटने के बाद जिस काप से हम दही लिया है उसी काप के हिसाब से हम इसमें देड़ से दो काप हम इसमें पाने याड़ करेंगे और अच्छे से फीर से एक बार अच्छे से मिश्ट कर लेंगे पस एक छोटा वाला कॉटरी लेंगे उसमें डाल लेंगे 2 टेबिल स्पुन हम बेसन और इसमें डाल लेंगे 1.5 ती स्पुन हल्दी पावडर इसमें डाल लेंगे वान फुट काप पानी और अच्छे से इसको मिश्ट कर लेन इसमें कोई लाम्स नहीं रहना चाहिए अच्छे से अब इसको मिष्ट कर लेना अब क्या करेंगे चार लोसून की कलिया लेंगे चार से पांच और हरे मिच दो और इसमें डाल लेंगे हम हाप टी स्पून करीब साबूत जीरा आच्छे से हम इसको दर दरा कूट लेंगे देखें इस तरीक इसे कूट लेंगे हम एही तड़का हमें बहुत ही अच्छा लगता है खाने में इसी कड़ी में बैस गैस के उपर एक कड़ाई चारा देंगे उसमें डाल लेंगे सोर्सो का दाना और हम डाल दे इसमें थोड़ा सा हिंग और कुछ कारी पत्ता बस थोड़ा से इसको चटक ने देंगे आज को आप मीडियम से लो पर रखना नहीं तो सारे समगें हम जल जाएंगे मसाला हमर जल सकते अब हम डाल लेंगे जो लोसून और मीर्ची को हमने कूट के राखा था ओ हम डाल लेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जास्ट लोसून का हमें कच्चा पंदूर करना है अब आज को लो करके अब हम इसमें बेशन जो घोल के राखा था पानी के साथ वह हम डाल लेंगे और कंटिनुआसली हम इसको चलाते रहेंगे आज को इसलिए आप लो परी राखना ऐसे मिश्ट करगे बाद हम इसमें डाल देंगे जो दही को अब भी घोल्ड़ी नहीं रहना चाहिए बस मिश्ट हो चुका है अब हम इसे उबाल आने देंगे साधनुसा नमोग डाल लेंगे और 140 स्वन मैंने चीनी डाला है दही ज़्यादा खटा है तो चीनी मिला सकते हो बिल्कुल अप्शनल है अच्छे से मिक्स्ट होने देंगे और वेस उबाल आने देंगे हमेसे उबाल आने के बाद बस आप 2-3 मिनीट आप इसको कुक कर लेना बिद्यम से हाई फ्लेम पर बस गयस को कर देंगे बंद और इसे एक बर्टन में निकल लेंगे उपर से कुछ हरा धनिया छिड़क देंगे अब गयस के उपर एक तड़का पैंड लेंगे और उसमें डालेंग आप इसमें डाल देंगे एक ट्रिपी स्पून बारीक चॉप किया हुआ लोशुन मेरा तड़का पैंड ज्यादा गरम हो गया था इसलिए मैंने गयस बंद कर दिया है लोशुन के हमें जालाना नहीं है हलका हलका से फ्राइब करना है हलका लोशुन जब फ्राइब हो बंद करने के बाद हम इसमें डालेंगे हाप टी स्पून कास्मी लालमीच पाउडर आप गयस बंद करने के बाद ही लालमीच डाना नहीं तो लालमीच हमारा बिल्कुल काला हो जाएंगे और खाने में बिल्कुल टेस्ट नहीं आएंगे और उपर से हम तरका लागा देते है दोई लोशन की कड़ी हमारा रेडी है आप चावल के साथ इसे आराम से साथ कर सकते हो बहुत ही जट पड़ बन जाते हैं रेसिपी अगर पसंद आए एक लाइक जुरूर कर देना और मेरा रेसिपी आप लोगों कैसे लग रहे हैं आप लोग कमेंट बक्स पर जुरूर ब बहुत है